योगी राज में छात्रों ने रोजगार के नाम पर जो कुछ सहा है, सबका बदला लिया जाएगा। इस बार प्रदेश का नौजवान चुप नहीं बैठा है, अपने मत का प्रयोग किया है, रोजगार न मिलने के अपने गुस्से को मत के जरिए निकाला है। इस बार यूपी का युवा बता देगा कि उसमें कितनी ताकत है और जो योगी सरकार ने उसके साथ किया है उसके लिए सरकार की सत्ता से भी वापसी हो सकती है। छह चरणों के मतदान के बाद अब आखिरी चरण का मतदान बचा है, जिसके जरिए प्रदेश का नौजवान रोजगार के लिए योगी राज में दर दर भटकता नौजवान बता देगा कि अगर हमारी नहीं सुनोगे तो सत्ता पर भी विराजित नहीं रह पाओगे। इस आखिरी चरण के मतदान में भी कहीं चूक ना हो जाए, इसके लिए प्रदेश के युवाओं ने की है बड़ी तैयारी। जिन जिन जिलों में अब आखिरी चरण में मतदान होना बाकी है, हर जिले का युवा प्रदेश की योगी सरकार का पत्ता साफ करने का मन बना बैठा है, उन्हें सत्ता से हटाने के लिए तैयार बैठा है। प्रदेश को bjp मुक्त बनाने के लिए तैयारी कर ली गई है। तैयारी ऐसी कि देखिए Prayagaraj स्टेशन का नजारा, छात्र लगा रहे हैं अखिलेश के जयकारे, दम भर रहे हैं मौजूदा सरकार को सत्ता से उखाड़ फेंकने का। ये प्रदेश के नौजवान के अंदर रोजगार नहीं मिलने का उबाल है, लाठियां मिलने का उबाल है। वोटिंग के लिए छात्र अपने घरों से निकल गए हैं। सात मार्च को आखिरी चरण का मतदान है और उसके बाद दस मार्च को होगी मतगणना। इस आखिरी फेज में पूर्वांचल में वोटिंग होनी है, तभी तो पूर्वांचल में प्रतियोगी छात्रों पर लाठीचार्ज का मुद्दा फिर गरमाने लगा है। रविवार को Prayagaraj रेलवे स्टेशन के पास अचानक से छात्रों की भीड़ लग गई। भारी संख्या में ट्रेन से घर जा रहे छात्रों ने स्टेशन पर हल्ला मचाना शुरू कर दिया। सभी छात्र एक साथ अखिलेश यादव जिंदाबाद और सपा पार्टी जिंदाबाद के नारे लगाने लगे। छात्रों में गुस्सा ऐसा था कि पुलिस भी उनको रोकने में असहाय दिखाई पड़ रही थी। उनमें से कई छात्र अब की बार चिलम की विदाई तय भी बोल रहे थे। इतने बड़े हुजूम के सामने पुलिस प्रशासन की एक नहीं चली। अखिलेश ने इस वीडियो को पोस्ट किया है, लिखा है, पांच साल नौकरी का अब और ना इंतजार होगा, Uttar Pradesh में भाजपा को हटाने के लिए इनकलाब होगा। ये छात्रों का हुजूम इंकलाब ही तो है जो अखिलेश के जयकारे लगा रहा है और चिलम की वापसी को तय बता रहा है। सात मार्च को जौनपुर, आजमगढ़ और वाराणसी समेत पूर्वांचल के आसपास वाले जिलों में मतदान होना है। यहां पर अपने घर जाने के लिए छात्र पैसेंजर ट्रेन में बैठे। इसी बीच एक छात्र ने अखिलेश के पक्ष में नारा लगा दिया। इसके बाद तो मानो छात्र इसी ताक में बैठे हों। अन्य छात्र भी उस छात्र के सुर में सुर मिलाने लगे, बोलने लगे इस बार सपा की सरकार, तानाशाही नहीं चलेगी, कोई रोक सके तो रोक ले, आ रहे हैं अखिलेश भैया। ये गुस्सा Prayagaraj में पिछले दिनों रेलवे भर्ती बोर्ड के परीक्षा परिणाम का विरोध करने वाले छात्रों को पीटने पर था, जिसका असर यूपी के आखिरी चरण के चुनाव में साफ-साफ देखने को मिल रहा है, जिसका मतलब साफ है कि छात्रों पर जो लाठियां भांजी गई हैं उसका गुस्सा भी शांत नहीं हुआ है। मतदान के ठीक पहले Prayagaraj जंक्शन पर दिखा कि नौजवान को छेड़ोगे तो अंजाम कितना बुरा देखने को मिल सकता है। हजारों प्रतियोगी छात्र अपने घर जाने के लिए स्टेशन पहुंच गए थे और देखते ही देखते नजारा कुछ ऐसा था कि पूरा Prayagaraj स्टेशन छात्रों से भर गया था।
आपको जानकर हैरानी तो नहीं होनी चाहिए कि आखिरी चरण में पूर्वांचल का हाल कुछ ऐसा है कि Prayagaraj के ज्यादातर हॉस्टल खाली हो गए हैं। सलोरी, छोटा बघाड़ा, गोविंदपुर इलाके के ज्यादातर लॉज खाली कर दिए गए हैं। छात्र अपने घरों की तरफ रुख कर चुके हैं। यही कारण है कि बस या पैसेंजर ट्रेन सब भरी पड़ी हैं। इस चरण के मतदान में योगी सरकार को पता चल जाएगा कि छात्रों पर लाठियां भांजने का परिणाम क्या हो सकता है। छात्रों की योगी सरकार के खिलाफ इस गुस्से का असर क्या होगा? अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं।